नमस्कार दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हरबल चाई के फाइदों के बारे में दोस्तो स्वादिष्ट हरबल चाई कई लोगों के लिए एक पसंदिदा पे जोए वो बन गई है और वास्तो में लोग इनके स्वाद और अविश्वश्शनी या अवसद या गुणों के कारण सदियों से इनका सेवन करते आए हैं पीने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ या पोशक तत्वों से भरी हुई है और यह न केवल आपके शरीर में तरल पदार्ट की पूर्ती करती है बलकि यह अतिरिक तो पोशक तत्वों के साथ भी भरी होती है कौफी के विपरित इसमें कैफरीन की मातरा नहीं होती जिसका सेवन विबिन प्रकार की स्वास्त समस्याओं को जुन्म देता है हरबल चाय बनाना बहुत ही आसान होता ये अने को स्वस्तला प्रदान करती है तो चलिए जानते हैं कि हरबल जो चाय है उसके फायदे जो है दोस्तो क्या क्या होते है सबसे पहले दोस्तो बात करते हैं कि ग्रीन टी पिने के जो फायदे होते हैं वो वजन कम करने के लिए होते हैं तो स्वस्थ हर्बल चाय की बात करें तो इस सुची में ग्रीन टी सबसे उपर है, ग्रीन टी वजन गटाने और मोटा पे से लड़ने में मदद करती है, मोटा पा जो है वो हार्ट के रोगों से लेकर डायबेटीस तक कई रोगों का प्रमो कारण होता है, ग्रीन टी जो होती है वो एपी गेलो केटेचिन गेलेट उस यानि की EGCG नामक एक केटेचिन से समरुध है, जो की कैलोरी को जलाने और वजन को कम करने के लिए मेटबोलिजम को बनाता है, International Journal of Obesity में प्रकासी 2009 के एक स्टड़ी में हरी चाय में वजन गटाने और वजन नियंतरित करने के सकारात्मक प्रबावद देखे गए हैं, हरी चाय में Antioxidants के गुण होते हैं, जो की उम्र से संबन्दित बिमारियों से शरीर की रक्षा करने के लिए पिश्यू कोशिकाओं को मजबूत करते हैं, और यहाँ प्रदुशकों की वज़े से सेल के नुकसान को रोकते हैं, हरी चाय कैंसर से लड़ने में भी मदद करती हैं और यह हार्ट के रोग को रोकने और डियाबिटीज के खत्रे को कम कर सकती है, साथी साथ कम करती है और इसके सेवन से प्रती रक्षा प्रणाली भी मजबूत बनती है, दोस्तो बात करें कि ग्रीन टी बनाने की क्या विदी होती है, तो एक कप में एक से दो चमच अच्छी गुणवत्ता वाली हरी चाई की पतियों को डालें और अब कप में गर्म पानी डालें और अब इसे डग कर दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दें और अब इसे चान लें फिर इसमें थोड़ा शहिद मिला लें और इसे पिएं, आप रोजाना तीन से चार कप हरी चाई पी सकते हैं, दोस्तो बात करें अद्रक की चाई की, तो दोस्तो अद्रक की चाई के जो फाइदे होते हैं वो गठिया यानि आर्थराइटिस में होते हैं, दोस्तो अद्रक किसी भी प्रकार की सूजन को कम करने में मदद करता है, ग Journal of Medicinal Food में 2005 में प्रकाशित एक स्टडी में पाया गया कि अद्रक जो है वो कोशिकाओं के सूजन को कम करता और इसलिए यह गठिया और अन्य प्रकार के सूजन के लिए प्रभावी उपचार होता है। बड़ा चमच अद्रक का टुकडा और दो कप पानी डाल लें और अब पानी को 10 मिनट के लिए उबाल लें और अब इसे किसी साफ कप में छान लें। और अब आप इसमें थोड़ा शहद और कुछ बूंद नीबू रस डालकर अच्छी तरह से मिला लें और इसका सेवन आप कर सकते हैं। और अब दोस्तों बात करते हैं केमोमाइल चाय की। दोस्तों केमोमाइल की चाय के जो लाब होते हैं वो अनिद्रा में बहुत होते हैं यानिके इन्सॉम्निया में। दोस्तों केमोमाइल चाय होती है वो अनिद्रा और नींद संबंदित अन्य विकारों से ल टर से बांधता है नियमित रूप से कैमोमाइल चाय को पीने से सिर दर्द से राहत मिलती है और इसके अलावा मास पेशियों का दर्द कम होता है तनाव नियंत्रित होता है मासिक दर्म के एठन से राहत मिलती है पेट की समस्याओं का इलाज होता है और वजन कम करने में मदद मिलती है और प्रतिरक्षा बढ़ती है चाई बनाने के लिए ताजी और सूखे कैमोमाई फूलों का उपयोग किया जाता है दोस्तों इसकी विदी की बात करें तो एक कप गर्म पानी में एक चम्मच सूखे केमोमाईल या फिर दो चमच ताजा केमोमाईल फूल डालें और अब इसे पांच मिनिट के लिए डग कर छोड़ दे और फिर इसे चान लें और अब इसमें थोड़ा शहद मिलाकर इसे गर्म जो इसका गर्म करते ही इसे पी लीजिए दोस्तों यहां पर आपको ध्यान देने योगी यह बात है कि यदि आप गर्म बबती है यह गर्म बबती होने की कोशिश कर रही है तो इस जड़ी बुटीके सेवन से आपको बचना चाहिए अब दोस्तों हम बात करेंगे पुदीने की चाय की तो दोस्तों पुदीने की चाय जो है वो अपच जो है उसके लिए बहुत अच्छी होती है निकि इन डाइजेशन के लिए उसको स्वस्त करने के लिए दोस्तों पुदीने की चाय अपच और अन्य गेस्ट्रो इंटेस्ट करती है इसके अलावा यह आसानी से बोजन को पचाने में मदद करती है और मतली की समस्या चे चुटकरा दिलाती है मेंथोल होने के कारण पुदीने की चाहे शरीर और मन पर ठंडा और शांत प्रभाव डालती है और इस जड़ी बूटी में मेंगेनीज तामबा और विटामि को कम करने मौखिक स्वास्तों को बनाए रखने और एलर्जी और अस्तमा को रोकने में मदद करती है दोस्तों इसकी विदी की बात करें कि आप पुदीनी की चाहे कैसे बनाए तो गर्म पानी के पौट में एक बड़ा चमच ताजे पुदीना के पट्टे डाले और दस मिन तो तुल्शी की खुश्बु जोए वो बदबुदार सांस की समस्या में मदद करती है तुल्शी में एंटी ऑक्सिडेंट्स और जिवान रोधी गुन होते हैं जो की मूँ के अंदर गंद पैदा करने वाले बैक्टरिया से लड़ने में मदद करते हैं और पायरिया और मस से दुरगंद की समस्या के इलाज में मदद मिलती है पतियों को चबाने से जो जलिय गोल निकलता है वो भी बदबुदार सांस से लड़ने में प्रभावी पाया गया है इसके अलावा तुल्सी में विटामिन A, विटामिन K, विटामिन C और मेंगनीज पाया जाता है तु एक कप में 2 चमर सूखे तुल्सी के पतो को डालें और अब पतो पर उबला हुआ पानी डालें और अब इससे 10-15 मिनट के लिए डëक कर छोड़ दें और इससे चान कर शाय शैद मिलाकर पी सकते हैं अब एक दिन में तुल्सी की चाय के 2-3 कप पी सकते हैं और अब हम दुस सूजन से मुक्ति दिलाती है और इसके रोगानों रोधी गुन सरदी से लड़ने में मदद करते हैं और गले में हानी कारक जिवानों की विकास को दीमा करके गले की समस्या से छुटकारा दिलाते हैं। सूखे सेज की पतिया डालें और अब इसमें उबला हुआ गर्म पानी डालें और अब इसे पांच मिनट के लिए छोड़ दें और अब इसे छान लें और इसके स्वाद और प्रभाव को बढ़ाने के लिए कुछ नीबू का रस और शहट डालकर इसका सेवन कर सकते हैं। प्रसिद्ध ये जड़ी बूटी है और ये दिमाग को शांत कर चिंता कम करने और नीद को बढ़ाने में मदद करती है। अकस्तर बना रहता है और भूख में भी सुधार होता है। दोस्तो इसको बनाने की विदी की बात करें तो एक कप में एक से दो चम्मस सूखे लेमन बाम डालें और अब उसमें उबला हुआ पानी डालें और अब इसे डखकर छोड़ दें। जब यह ठंडा हो जाए तो इ करने में मदद करती है। यह शक्तिशाली लिवर टॉनिक लिवर में जमे वसा के चाया पचया में मदद करती है। जिससे की लिवर के काम करने की क्षमता बढ़ती है। यह पित्व के प्रभा को भी बढ़ाती है और लिवर से विशाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करती है जर्णल ओफ एथेनो फार्मा कॉलोग गिमें प्रकाशित 2010 के एक स्टड़ी में पाया गया कि सी परणी की जड़ लिवर रोगों के लिए बहुत फाइदेमंद होती है और इस जड़ी बुटी में आइरन, पोटेशियम और बीटा के रोटीन जैसे आवस्या खन सुजन से लड़ने में मदद करती है और हाई ब्लड प्रेशर को नियंतरित करती है और मुत्र संबंदी विकारों को रोकने में फाइदेमंद होती है दोस्तो आप इसे कैसे बनाएंगे एक कप पानी में दो चम्मस सी परणी की जड़के चूरण को डालें और अब इसे दो ब्लड प्रेशर को नियंतरित करने के लिए बहुत ही फाइदेमंद है गुडल में एंटी ऑक्सिडेंट्स योगिक होते हैं जो कि कम घनत्व वाले लिपो प्रोटीन यानि की LDL यानि की खराब कोलेस्ट्रॉल के ऑक्सी करन को रोकने में मदद करते हैं जिससे की दमनियों शुरुआती चरण में उनका ब्लड प्रेशर कम होता है गुडल की चाय हाई कॉलेस्ट्रॉल को कम करती है पाचन में सुधार करती है प्रती रक्षा प्रनाली को मजबूत बनाती है दोस्तों दो कब पानी में दो चम्मच सूखी गुडल की पंखुडी डालें और अब इस से 10 मिनिट के लिए उबाल ले और अब इसे चान ले और इसमें स्वाद के लिए शहद और थोड़ा नीबू का रस डाले और इसे आप पिए आप प्रती दिन इस चाय का दो से तीन कप सेवन कर सकते हैं और यहां पर दोस्तों ध्यान देने योग के बात यह है यदि आप कि चाय का सेवन नहीं करें क्योंकि आपके लिए समस्या पैदा कर सकती है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजी और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूल और अगर आप हुमारी चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर ले ताकि मेरी नई वीडियो की नाटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके हैंक्स फूर यॉर टाइम